दोस्तों एक महीने पहले मैंने जब यहाँ पे वीडियो बनाया था तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पेटीएम में coming soon का ऑप्शन आ रहा था। जी हाँ दोस्तों, पर्सनल लोन में coming soon का ऑप्शन आ रहा था। तब मैंने आपको बताया था कि आप वेट कीजिए एक महीने तक। उस वीडियो में मैंने कुछ टिप्स एंड ट्रिक भी बताए थे जो आपको शायद याद होगा अगर आपने देखा होगा तो। और मैंने बताया था कि आप वेट कीजिए एक महीने, एक महीने के बाद फिर से मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मेरे पेटीएम में coming soon का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और देख सकते हैं लाइव आपके सामने मेरा पेटीएम में coming soon का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तो आज की इस वीडियो में यही बताऊंगा कि आखिर कौन-कौन से टिप्स एंड ट्रिक है, क्या आपको फॉलो करना है कि अगर आपके भी पेटीएम में पर्सनल लोन में coming soon का प्रॉब्लम आ रहा है तो किस तरीके से सॉल्व होगा। तो चलिए पूरी तरीके से गाइड करूंगा, तो चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मैं आ चुका हूं पेटीएम में। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि मेरे पेटीएम में भी आखिर पर्सनल लोन coming soon का प्रॉब्लम क्यों आ रहा था और कैसे सॉल्व हुआ था। दोस्तों मैं आपको पूरी तरीके से गाइड करूंगा जिस तरीके से मेरे पेटीएम में भी coming soon का प्रॉब्लम आ रहा था और वो अभी सॉल्व हो चुका है, लोन लेने का ऑप्शन आ रहा था। तो आखिर मैंने क्या किया वही आपको भी करना चाहिए, चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैंने एक महीने पहले जब वीडियो बनाया था तो दिखाया था आपको, वहाँ पे coming soon का प्रॉब्लम आ रहा था। तब से मैंने यहाँ पे पेटीएम में ट्रांजेक्शन करना शुरू कर दिया और हो सके तो ज़्यादा किया। जैसे मान लीजिए फ़ोन पे भी मेरे पास है, लेकिन जो भी ट्रांजैक्शन होते थे मैं फ़ोनपे के बजाय यहाँ पे पेटीएम से करता था। कुछ भी किसी को लेना हो या कुछ भी हो, पे करना हो, रिचार्ज करना हो, सारे ट्रांजैक्शन मैंने पेटीएम से ही करना शुरू कर दिया। साथ ही साथ एक और काम मैंने करा जो कि मैंने अपने पेटीएम को फुल केवाईसी में कन्वर्ट कर दिया। जी हाँ दोस्तों, ये भी बहुत बड़ा फैक्टर है। अगर आप अपने पेटीएम को फुल केवाईसी करते हैं तो आप अपना डॉक्यूमेंट देते हैं पेटीएम को, जैसे केवाईसी करते हैं तो यानी सारा डॉक्यूमेंट देते हैं तो पेटीएम को इससे भी आप पे ट्रस्ट हो जाता है कि हाँ ये बंदा मतलब इसको, इसका सारा डिटेल मेरे पास है, मैंने इसका मतलब केवाईसी किया, यानी मेरे बारे में सब कुछ पेटीएम जान गया, तो उसको ट्रस्ट हो जाता है। उसके बाद भी पेटीएम आपको यहाँ पे coming soon का प्रॉब्लम हटा के लोन लेने का ऑप्शन दे देता है। जी हाँ दोस्तों, दो ही काम मैंने किया, आपको भी दो काम करने हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजैक्शन करें, जो भी ट्रांजैक्शन हो पेटीएम से करे, दूसरा फुल केवाईसी करे। तो ये दो काम तो मैंने किया ही था। एक और मेरा बेनिफिट था क्योंकि मेरा अकाउंट बहुत ही ज़्यादा पुराना था, यानी ओल्ड था, तो इस पे भी डिपेंड करता है। ऐसा नहीं कि आज आपने पेटीएम अकाउंट बनाया और दूसरे दिन आपने फुल केवाईसी किया और यहाँ पे सारे ट्रांजेक्शन करना शुरू कर दिया और दस दिन में आपके पेटीएम में लोन लेने का ऑप्शन आ जाएगा, ऐसा भी नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि आपको पेटीएम से ट्रांजेक्शन करना है पहला, दूसरा आपको फुल केवाईसी करना है, तीसरा आप एक ओल्ड यूजर होने चाहिए। ये तीन अगर आप काम करते हैं तो डेफिनेटली आपका जल्द से जल्द पेटीएम में जो coming soon का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो यही स्टेप मैंने भी फॉलो किया था, आप भी फॉलो कीजिए। इसके लिए कोई भी ट्रिक नहीं है कि ये बटन दबाया आपका ये लोन लेने का ऑप्शन आ जाएगा, कोई भी ट्रिक नहीं है। कोई कुछ भी बता दे बिल्कुल बिलीव मत करिए, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता पॉसिबल। आपको यही तीन स्टेप फॉलो करना है, डेफिनेटली आपका भी पेटीएम में लोन लेने का ऑप्शन आ जाएगा। तो इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.